हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, Baat Athanni ki। बच्चों, समाज में व्यक्ति के धन और पद के आधार पर नैतिकता और ईमानदारी के दोहरे मापदंड हैं। प्रस्तुत कहानी के माध्यम से लेखक ने समाज की न्याय व्यवस्था पर करारा प्रहार किया है, जहां समाज में उच्च तथा प्रतिष्ठित पदों पर आसीन लोग हजारों रुपयों की रिश्वत लेकर भी बचे रहते हैं, सम्मान पाते हैं, वहीं एक ज़रूरतमंद गरीब एक अठन्नी का घपला करता है तो उसे प्रताड़ित किया जाता है और उसे जेल में डाल दिया जाता है। क्या आपने कभी समाज के ऐसे दोहरे मापदंड का सामना किया है? दिए गए स्थान पे अवश्य लिखिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय, Baat Athanni ki। रसीला इंजीनियर बाबू जगत सिंह के यहाँ नौकर था। दस रुपए वेतन था। गांव में उसके बूढ़े पिता, पत्नी, एक लड़की और दो लड़के थे। इन सब का भार उसी के कंधों पर था। वह सारी तनख्वाह घर भेज देता, पर घर वालों का गुजारा ना चल पाता। उसने इंजीनियर साहब से वेतन बढ़ाने की बार-बार प्रार्थना की, पर वह हर बार यही कहते, अगर तुम्हें कोई ज़्यादा दे दे तो अवश्य चले जाओ, मैं तनख्वाह नहीं बढ़ाऊंगा। वह सोचता, यहाँ इतने सालों से हूँ, अमीर लोग नौकरों पर विश्वास नहीं करते, पर मुझ पर यहाँ कभी किसी ने संदेह नहीं किया। यहाँ से जाऊँ तो शायद कोई ग्यारह बारह दे दे, पर ऐसा आदर ना मिलेगा। जिला मजिस्ट्रेट शेख सलीमुद्दीन इंजीनियर बाबू के पड़ोस में रहते थे। उनके चौकीदार मियाँ रमजान और रसीला में बहुत मैत्री थी, यानी मित्रता थी। दोनों घंटों साथ बैठते, बातें करते। शेख साहब फलों की शौकीन थे। रमजान रसीला को फल देता। इंजीनियर साहब को मिठाई का शौक था, रसीला रमजान को मिठाई देता। एक दिन रमजान ने रसीला को उदास देखकर कारण पूछा। पहले तो रसीला छिपाता रहा, फिर रमजान ने कहा, कोई बात नहीं है तो खाओ सौगंध। रसीला ने रमजान का हट देखा तो आंखें भर आई। बोला, घर से खत आया है, बच्चे बीमार हैं और रुपया नहीं है, तो मालिक से पेशवी मांग लो, कहते हैं एक पैसा भी ना दूंगा।
रमज़ान ने ठंडे सांस भरी। उसने रसीला को ठहरने का संकेत किया और आप कोठरी में चला गया। थोड़ी देर बाद उसने कुछ रुपये रसीला की हथेली पर रख दिए। रसीला के मुँह से एक शब्द भी न निकला। सोचने लगा, बाबू साहब की मैंने इतनी सेवा की, पर दुख में उन्होंने साथ न दिया। रमज़ान को देखो, गरीब है, परंतु आदमी नहीं देवता है। ईश्वर उसका भला करे। रसीला के बच्चे स्वस्थ हो गए। सने रमज़ान का ऋण चुका दिया। केवल आठ आने बाकी रह गए। रमज़ान ने कभी भी पैसे न मांगे, फिर भी रसीला उसके आगे आँख न उठा पाता। एक दिन की बात है, बाबू जगत सिंह किसी से कमरे में बात कर रहे थे। रसीला ने सुना, इंजीनियर बाबू कह रहे हैं, बस पाँच सौ, इतनी सी रकम देकर आप मेरा अपमान कर रहे हैं। हुजूर मान जाइए, आप समझें आपने मेरा काम मुफ़्त किया है। रसीला समझ गया कि भीतर रिश्वत ली जा रही है। सोचने लगा, रुपया कमाने का यह कितना आसान तरीका है। मैं सारा दिन मजदूरी करता हूँ, तब महीने भर बाद दस रुपये हाथ आते हैं। वह बाहर आया और रमज़ान को सारी बात सुना दी। रमज़ान बोला, बस इतनी सी बात, हमारे शेख साहब तो उनके भी गुरु हैं। आज भी एक शिकार फंसा है, हज़ार से कम तय न होगा। भैया, गुनाह का फल मिलेगा या नहीं, यह तो भगवान जाने। पर ऐसी ही कमाई से कोठियों में रहते हैं और एक हम हैं कि परिश्रम करने पर भी हाथ में कुछ नहीं रहता। रसीला सोचता रहा, मेरे हाथ से सैकड़ों रुपए निकल गए पर धर्म न बिगड़ा। एक एक आना भी उड़ाता तो काफ़ी रकम जुड़ जाती। इतने में इंजीनियर साहब ने उसे आवाज़ लगाई, रसीला दौड़कर पाँच रुपए की मिठाई ले आ। रसीला ने साढ़े चार रुपए की मिठाई खरीदी और रमज़ान को अठन्नी लौटा कर समझा कि कर्ज उतर गया। बाबू जगत सिंह ने मिठाई देखी तो चौंक उठे, यह मिठाई पाँच रुपए की है? हुजूर पाँच की ही है। रसीला का रंग उड़ गया। बाबू जगत सिंह समझ गए। उन्होंने रसीला से फिर पूछा। रसीला ने फिर वही दोहराया। उन्होंने रसीला के मुँह पर एक तमाचा मारा और कहा, चल मेरे साथ जहाँ से लाया है। हुजूर, झूठ कहूँ तो? रसीला ने अभी अपनी बात पूरी भी न की थी कि इंजीनियर बाबू चिल्लाए, अभी सच और झूठ का पता चल जाएगा। अब सारी बात हलवाई के सामने ही कहना। अब कोई रास्ता न बचा था। वह बोला, माई बाप गलती हो गई, इस बार माफ कर दे। इंजीनियर साहब की आँखों से आग बरसने लगी। उन्होंने निर्दयता से रसीला को खूब पीटा।
फिर घिसटते हुए पुलिस थाने ले गए। सिपाही के हाथ में पाँच का नोट रखते हुए बोले, मनवा लेगा? लातों के भूत बातों से नहीं मानते। दूसरे दिन मुकदमा शेख सलीमुद्दीन की कचहरी में पेश हुआ। रसीला ने तुरंत अपना अपराध स्वीकार कर लिया। उसने कोई बहाना न बनाया। चाहता तो वह कह सकता था कि यह साजिश है, मैं नौकरी नहीं करना चाहता, इसलिए हलवाई से मिलकर मुझे फंसा रहे हैं। पर एक और अपराध करने का साहस वह न जुटा पाया। उसकी आँखें खुल गई थी। हाथ जोड़कर बोला, हुजूर, मेरा पहला अपराध है, इस बार माफ़ कर दीजिए, फिर गलती ना होगी। शेख साहब न्यायप्रिय आदमी थे। उन्होंने रसीला को छह महीने की सज़ा सुना दी और रुमाल से मुँह पोछा। यह वही रुमाल था जिसमें एक दिन पहले किसी ने हज़ार रुपए बांध कर दिए थे। फैसला सुनकर रमज़ान की आँखों में खून उतर आया। सोचने लगा, यह दुनिया न्याय नगरी नहीं, अंधेर नगरी है। चोरी पकड़ी गई तो अपराध हो गया। असली अपराधी बड़ी बड़ी कोठियों में बैठकर दोनों हाथों से धन बटोर रहे हैं, उन्हें कोई नहीं पकड़ता। रमज़ान घर पहुँचा। दासी ने पूछा, रसीला का क्या हुआ? छह महीने की कैद। अच्छा हुआ, वह इसी लायक था। रमज़ान ने गुस्से से कहा, यह इंसाफ नहीं अंधेर है, सिर्फ एक अठन्नी की ही तो बात थी। रात के समय जब हजार पाँच सौ के चोर नरम गद्दों पर मीठी नींद ले रहे थे, अठन्नी का चोर जेल की तंग अंधेरी कोठरी में पछता रहा था। तो बच्चों, इस कहानी में बताया गया कि लोग रिश्वत लेते हैं, फिर भी उनका कुछ बुरा नहीं होता। वह फिर भी बहुत सा धन इकट्ठा कर लेते हैं, महलों में रहते हैं, क्योंकि उनके पीछे बहुत से लोगों का हाथ होता है। लेकिन जब कोई गरीब एक छोटी सी चोरी भी करे या एक गरीब छोटी सी रिश्वत भी ले या दे, तो उसे एक बड़ा अपराध माना जाता है और हमेशा उसी को सज़ा होती है, सज़ा उसे ही भुगतनी पड़ती है। तो ये कहानी लिखी है सुदर्शन जी ने। इस कहानी से हमने सीखा, नैतिकता और न्याय को पुस्तकों से निकालकर व्यक्ति के व्यवहार और चरित्र में लाना बहुत ज़रूरी है, अन्यथा यह समाज एक कपटी समाज बन जाएगा। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।